किसान भाइयों, आज हम लोग बात करेंगे कि हमारी धान की रोपाई के कितने दिन बाद उसमें यूरिया हमको छिड़काव करना है और उसके साथ क्या क्या न्यूट्रिशन दें जिससे कि हमारी जो धान है अच्छे तरीके से ग्रो भी हो और उसमें कल्ले की संख्या भी बढ़े। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यूरिया देने के समय का। देखिए, जैसे भी हम लोग धान का रोपाई करते हैं तो उसको जो है सेट होने में कम से कम पंद्रह दिन लग जाता है और पंद्रह दिन बाद जो है उसमें नए नए जड़ निकल के जो है वो मिट्टी को पकड़ना चालू कर देता है। तो आप जो है रोपाई के पंद्रह दिन बाद जो है आप पंद्रह से लेके तीस दिन के अंदर में आप दे सकते हैं, लेकिन परफेक्ट जो समय रहता है वैज्ञानिकों के हिसाब से आप रोपाई के इक्कीस से लेके पच्चीस दिन के अंदर में जो है आपको यूरिया को आपके खेत में छिड़क देना है। और मात्रा की मैं अगर बात करूँ तो आपको जो है पैंतीस से लेके पैंतालीस के जी तक पर एकड़ के हिसाब से आपको देना रहता है मिट्टी के हिसाब से। एक सवाल और भी आता है कि उसके साथ और क्या मिलाएँ जिससे कि उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिले। देखिए, हम तो भाई बुआई के समय जो है हम लोग उसमें डीएपी या फिर एसएसपी जो भी हम लोग दे देते हैं रोपाई के समय। अब अगर आप अच्छे तरीके से उसको पोषण देना चाहते हैं अपने धान की तो जो है यूरिया के साथ आपको तीन के जो है सल्फ़र मिलाना है, नब्बे परसेंट वाला जो आता है। और उसके साथ आप चाहें तो बायोबीटा या फिर Sagarika Sagarika Z plus plus भी चल जाएगा, सागरिका गोल्ड देने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो उसको जो है आपको दस के जी पर एकड़ के हिसाब से देना रहता है। लेकिन आप उसमें भी जो है थोड़ा गणित कर सकते हैं। आप चाहें तो पाँच के जी अभी दीजिए और बाकी पाँच के जी को जो है आप तीस दिन बाद भी आप तीस पैंतीस दिन बाद जो है आप दे सकते हैं। उससे भी जो है काफ़ी अच्छा जो है रिजल्ट देखने को मिला है। तो आप जो है पाँच से लेके आठ के जी के बीच में आप उसको मिला सकते हैं। इतने में जो है आपके यूरिया के साथ जो है कंप्लीट न्यूट्रिशंस मिल जाएगा। और पोटास की भी किसान बात करते हैं तो पोटास को जो है अभी इतना ज़रूरत नहीं पड़ता। अगर आप जो है मतलब कि रोपाई के समय बारह बत्तीस सोलह जो रहती है तो आपको अलग से पोटास देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और आप सेपरेटली सिर्फ डीएपी डाले हैं तो आप चाहें तो उसमें लगभग दस के जी जो है पोटास आप उसमें मिला सकते हैं। तो अगर आप बारह बत्तीस सोलह डाले हैं तो बिल्कुल आप पोटास मिलाने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी स्टार्टिंग में इतना ज़्यादा जो है उसको पोटास की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इतना आपको करना है। तो इससे जो है आपकी फसल को जो है कम्प्लीटली जो है पोषण भी मिल जाएगा और धान की कल्ले भी जो है काफ़ी बेहतरीन तरीके से जो है उसमें फूटेंगे। सागरिका बायोबीटा के अलावा और भी बहुत सारे आते हैं तो आप उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये सागरिका बायोबीटा थोड़ा सा अच्छा कंपनी का है और इसमें जो है काफ़ी अच्छे मात्रा में न्यूट्रिशन रहते हैं और इनमें मिलावट वगैरह जो है कम रहती है। लोकल कंपनी में थोड़ा सा मिलावट का भी डर रहता है, तो इसीलिए आपको थोड़ा सा संभल के अपने हिसाब से उपलब्धता के हिसाब से आप उसको जो है चूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही, और इससे संबंधित और भी जो है वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल में आने वाले हैं, तो अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और जो आपके आसपास में जितने भी किसान हैं उनको शेयर ज़रूर करिएगा। तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।